फूटा घड़ा बहुत समय पहले की बात है किसी गाउं में एक किसान रहता था वा रोज भोर में उठकर दूर जर्नों से स्वच पानी ले जाया करता था उस काम के लिए वा अपने साथ दो बड़े घड़े ले चाता था जिन्हें वो अपने डंडे में बाध कर दोनों और लटका लेता था उनमें से एक घड़ा कही से फूटा हुआ था और दूसरा एक दम सही था इस वज़ा से रोज घड़ पहुचते पहुचते किसान के पास देड़ घड़ा पानी ही बच पाता ऐसा दो सालों से चल रहा था सही घड़े को इस बात का घवंड था कि वो पूरा का पूरा पानी घड़ पहुचाता है और उसके अंदर कोई कमी नहीं है वहीं दूसरी तरह फूटा घड़ा इस बात से सर्विंदा रहता था कि वो आधा पानी ही घड़ तक पहुचा पाता था और किसान की मेहनात बिकार चरी जाती है फूटा घड़ा ये सब सोच कर बहुत परसान रहने लगा और एक दिन उससे रहा नहीं गया उसने किसान से कहा मैं खुद पर सर्विंदा हूँ और आप से चमा मांगना चाहता हूँ किसान ने पूछा क्यों तुम किस बात से सर्विंदा हो सायद आप नहीं जानते पर मैं एक जिगहा से फूटा हुआ हूँ और पिछले दो सालों से मुझे जितना पानी घर पहुचाना चाहिए था बस उसका आदा ही पहुचा पाया हूँ मेरे अंदर ये बहुत बड़ी कमी है और इस वज़ा से आपकी मेनात बरबाद होती रही है फूटे घरे ने दुखी होती भी कहा किसान को घरे की बात सुन का थोड़ा दुख हुआ और वह बोला कोई बात नहीं है मैं चाहता हूँ कि आज लवटे वक्त तुम रास्ते में पढ़ने वाले सुन्दर फूलों को देखो घरे ने वैसा ही किया वह रास्ते भर सुन्दर फूलों को देखता आया ओ मायूस हो गया और किसान से ज्चमा माने लगा किसान बोला साय तुमने ध्यान नहीं दिया पूरे रास्ते में जितने भी फूल थे ओ बस तुमारे तरफ ही थे सही घरे की तरफ एग भी फूल नहीं था ऐसा इसलिए क्योंकि मैं हमेशा से तुम्हारे अंदर की कमी को जानता था और मैंने उसका लाव उठाया मैंने तुम्हारे तरफ वाले रास्ते पर रंग बरंगे फोलों को बीज बो दिये थे तुम रोज थोड़ा थोड़ा करके उन्हें सिश्ते रहे हो और पूरे रास्ते को इतना खोशूरत बना दिया आज तुम्हारी वज़ा से ही मैं इन फोलों को भगवान को अर्पित कर पाता हूँ और अपना घर सुन्दर बना पाता हूँ तुम ही सोचो अगर तुम जैसे हो वैसे नहीं होते तो भला क्या मैं ये सब कुछ कर पाता